नमस्कार जी नमस्कार अपना शुब नम बताएं सर धर्म सिंग जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका बताईए क्या समस्य है हकीम साब आपकी आवाज सुन रहे हैं जी अच्छा ठीक है और एक है जो लड़का उसको फिसर है लड़कों को क्या है दोबारा पता है धर्म सिंगी फिसर फिसर बलड आता है ठीक है जी दोनों की उमर बताएं जी त्टीक है अच्छा देखिए पहले बच्ची की बात करते हैं जी जिस बच्ची को अँटर सर धर्ड़कर नहीं बनती उसका इलाज पहले बताना जरूरी हो सकता है कॉल कर जाए जी जी और यही सब जो निस्खेजात में बताता हूं यह सब यूट्यूब पर मिल सकते जी जी आप कागज और पैन लेके बैठें नोट करते जाएं जी देखिए एक दवा है जो मैंने जितने लोगों को भी बताया जी उन सब की उमीद पूरी हुई अरे वह और मेरा काम है सच्चा मश्वरा देना फिर रह जाता है आपका और आपके रब का मामला जी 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 कहते हैं असगन नागोरी दंडी हैं इत्ती बड़ी बड़ी और नागोरी वाले लेंगे तो बहुत फायदेमंद हैं नागोर वाला जी पिली पिली डंडी होती हैं यह आप तकरीबं ले लिजे सो ग्राम असवगनदा हिंदीresso हैं आसगन नागोरी हम लोग अपनी जावां में कहते हैं यह और कल्वाँजी और ऐशवगनदा नागोरी को कि कतनी ले निया हैं असवगनदा सो ग्राम लेनी हैं 100 ग्राम को अलग अलग पाॉडर बनाएं एक सत enjoyed summary, त्यर्लीने बाइब कryखाई मिक्स कर दें और इसकी दो चुटकी यह चुटकी से जितना भी आता है इसमें यह दो चुटकी रात को सोते रचes वक्त वह बच्चा और बच्ची दोनों यह लड़का को नब खाके सोें ऐसी पानी से ले लें दू से ले ले जूर से ले ले और तो तीन महीने खा सकते हैं ये नुक्सार नहीं देता इन सब इम्रास के अलावा बहुत सी बीमारियों को फायदा करता है जो आपकी यूरिनली से मतालिक हो या गरबाशे से मतालिक हो उन बीमारियों को दिफाय करता है जिनके बच्चों के धरकन नहीं आती सबसे पहले द बढ़कर आ जाने चाहिए यह गरब तो धारन कर लेती है यह यह निहीं हमल तो रह जाता है लेकिन वो दिल नहीं बन पाद सबसे पहले बनने वाला पाड़ जो है वो दिल है जिल अगर साथ ना दे जान निकल जाती है तो उस वक्त जब बच्ची हमल में हमल हो जाए और दिल भी बन जाए फिर आगे की मशवरा आप हमसे जरूर ले ले हमारे वेबसाइट से ले ले हमारे डॉक्टर से ले ले हमारे पार लीडी डॉक्टर भी ऑनलाइन रहती है जिए दिन में तो रहती है रात में भी हमारी मदद आपको पहुंच सकती है चोबिस खंटे डॉक्टर रहते हैं हमारे लागी पर तो फिर आएगी मदद करते रहेंगे ये फिर आप लगातार खाती रहें अगर आपका हमल रह जाए दिल बन जाए तो आप अपने शोहर को बंद करा दें आप खाते रहें अच्छा ठीक है और ऐसे वो लोग जिनको उलाद नहीं होती है जी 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 मैंने आपको लिसका बताया अब आपकी और आपके रब की का मामला है आपको फायदा हो नहो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं टी अर अपने बेटें और अपने पुतर और अपनी पुतरवधू यानिGame पहो और अपने बेटें को रात को सोने से पहले दो दो चुटकी लेने क पानी के साथ भी ले सकते हैं जूस के सब्सक्राइब हो जाती है दिल भी बन जाता सो बेटे को कहें वो लेना छोड़ते हैं और पुत्र herbs बहु को कहें वो इसको लेती है. बच्चे का रहे गया, वो क्या था? धरम सिंगी, हम कुछ भी गलत नहीं कहना चाहते हैं, आप लाइन पे हैं? बच्चे को फिशर था, याद आगी है मुझे, तो देखी, जिस शख्स को भी फिशर है, तो वो सबर करें, और कोई भी सखील गिजा, यानि जो मुश्किल से हज अदम होती है, वो दिख़ा है. और एक नूजखा बना ले और बहुत आसान है देखिए, पपीते का पत्त ओंफ और कल्मी शोरा, सबको को पचास-पचास गिराम लएके और पाउडर बना लें इसको पाउडर बना के एक किराम सुबाद एक गिराम शाम जह तक्रीबंधन एक कैपसूल बड़ा घिए खालिया करें कड़वा लगे तो कैपसूल भी मिलते मार्केट में और यह इस्तेमाल करना शुरू करें पहले एक खाया करें फिर कम फायदा हो तो दो टाइम कर दें कोई भी सखील के जानक है और इससे इनके बच्चे को फायदा होना मुम्किन है जैसे के पी नाम से जो कैपसिल थी हमारी पी केर तो क्या इसके लिए भी कोई खा ले सकते जी यह फिशर बावसीर जी एसीडिटी कब्स लीवर प्राब्लम या दवाओं के लुक्सानात किड्नी प्राब्लम जी या किसी की किड्नी की गंदगी बढ़ जाती है जी तो इन सब के लिए बहुत अच्छी दवा है आप ले सकते लेकिन पहले यह दवा लेके द से इस्तिक्बाल वेस्ट बेंगौल से आप बोल रहे हमें बताया गया हकीम साब आपकी आवास सुन रहे हैं आप फरमाएं प्लीस असलाम जाओ अलेकूं साब मेरे हमारे गुट्ने में गुट्ने में उम्र फरमाईये अब बात है जब एक्सरे वह रहा किया उन्हें ने बताया कि यह बात है और आप नीचे मत बैखें कामाफ हैं नमाज चियर में पढ़ें पेवू चीर में बात हैं और एक सर्सायज उन् कोई फाइदा नहीं आए रवादियत हैं वह उसी तार से नीव बान के अपना चलते हैं और मजबूरी में निमाच पढ़ते हैं जैसे मचियर में तो नहीं उसे लिल होके पहुंग लेते हैं अचा आपकी उम्र कितनी है और इसके अलावा कौन सी बीमार कोई बीमारी तो नही सतर साल होगी हैं माशाला और कोई बीमारी है डायबिटीज या ब्लेट पेशर नहीं यूरिक एसिड बड़ जासा है ठीक हाँ यूनिस साहब आपको खुब उम्र दरास करें सिहत के साथ और दुनिया और आखरत में काम्याब करें हम सब को और दुखिए आपके ये बीमार इन्शाला जितनी आपकी उम्र है तकरीबर इतना फाइदा आपको मुम्किन है अच्छा सेविंटी पॉसेंट इनको फाइदा मुम्किन है और कमोबिश जी और इसके लिए आप अगर बाकाइदा अपनी रिपोर्ट शेयर कर ले तो बहुत अच्छा है नहीं कर सकते तो कह नहीं हमारा जो हमरे द्वाखाने है जे द्यहरबल नाम से जहां जहां है वहां आप कांट्रेक्ट कर सकते वो भी नहीं कर सकते तो मैं घरे लिए उसका बताता हूं जे वो इस्तेमाल करें खुब लल्ला से मदद मागें और मुझे अमीद है कि आप को फाइदा मुम्किन है सुरंजान शीरी अजगन नागोरी और अलसी और कलोंजी सुरंजान शीरी अजगन नागोरी अलसी और कलोंजी खुब बारिक पाउडर बनाए बिलकुल पिसी भी मतला ही है आप उसे खरी दिये और घर में लाके पाउडर बनाए है और इसको दो चुटकी दीए चुटकी ह हमारी ऐसी दो चुटकी जितना भी इसमें आए आप सुबा और शाम खाने के बाद पानी के साथ आप लें मेरे लिए भी दूआ करें कि मैं मुझे भी कामियाब करें कि मैं लोगों की खिद्मत करता रहूं जब तक जिंदगी रहे और आपका ठीक होना मुमकिन है फूरिंजान शीरे अजगा नागरी जी अरसी और कलोजी और कलोजी ये जी जी ज messy और दो चीज़ा चीज़ा है तो जो आफ58 अन्हे अलग पाडर बना लें जो वैसी हैं आई हैं उनको अलग पॉडर बना लग तो आसानी होगी है और यह इस्तेमाल करें आप दो दो चुटकी यानि तकरीब एक ग्राम होता है जी तो यह इस्तेमाल करना शुरू करें लेकिन यह दवाई आपके मर्स की दवाई है अभी तक आप दर्द की दवाई खा रहे हैं जी जलु गवराना ने क्योंकि ये दवा का ये रवया है कि वो ड़्ध को वहाँ से निकालने के लिए अपनी जगा से धका देती है किसी पिंडली पर में किसी कमर तक आजाता है और अगर ये तगयूर होने लगा चेंज होने लगा तो समझ लिए दवा काम कर रही है कुछ लोगों को दर्थ बढ़ जाता है दो फीसद लोगों को दर्थ पहले से ज्यादा हो जाता है बाकि 98 परसेंट लोगों को कम ही होता चला जाता है और आपकी किस्मत कितना अच्छा फाइदा हो इतना आप एतियात करे लिए धवा को मुटार्थ लेंगे उतना फाइदा असानी से मुम्कन है विरेंद्र जी नमस्कार हलो समस्या जी आपका स्वागत है विरेंद्र जी कहां से बोल रहे हैं जैनल देख रहे तो तो अभी मैं इसके बारे में बता रहा था जी अभी बात ही हो रही थी और फिर बतायता हूँ एक तो आपका इलाका मैं जब मैं आगरा में रहता था तो बड़ा खतरनाक था वो इलाका उसी तरफ है ना अगरा इस तरफ उतर प्रदेश में है तो यह मध्य प्रदेश में अच्छा तो अभी आपके बारे में बात चले जी के जिन लोगों को फंगर इंफेक्शन हो एलर्जी हो इसकिन एलर्जी खुझली हो और बहुत सारे इसकिन के इम्रास के लिए अलसी आप लीजे दो डाइस हलका सा भूनिये और उसको फिर पौडर बना लिजाए आजकल तो हर घर में ग्राइंडर है बारीक पौडर बना लिए उसे रखिए आप एक डिब्बे में करके बंद करके और सुबह आपने हार मूँ भी ले सकते खाने के बाद भी ले सकते एक चमच वरके निकाले बुरा नहीं लगता जायकेदार लगता है जिनको शक्र नहीं है शुगर भी मिला सकते हैं इसमें और पानी पीलें ठंडाया गरम जैसा भी आप पसंद करें दिन बहुत ज्यादा है तो दो खुराक ले दिन में और कम है तो यह खुराक में ही ल' deaf आपको फाइदा दे सकता है ये बड़ा मुझरब है आप इस्तमाल करें किसी के काले काले निशान हो जाते हैं किसी के काले दाग हो जाते हैं किसी के पैरों में काले काले दाने होकर वो निकल होते हैं मैंने अपनी तज़र्बे में देखा कि हर तरह का बेश्थर मर्जों में इस नुसके ने लोगों को फाइदा पहुंचाया अल्ला के एकुम से आप भी कोशिश करिए बहुत मुझरब नसका है आपके आप अपने रब से खुब मदद भी मागिए अपनी वालदा जिन्दा है तो उनसे दूआ करवाईए वालिद है तो जो भी बुजर्ग है उनको खुश करिए अगर नाराज हैं तो उनको राजी करिए इंशालला आपका मज़ ठीक होने लाएक है